विद्याति मित्रो और मेरे साथ ही सिक्षक मित्रो नमस्कार Anatomy and Histology of thyroid gland के इस presentation lecture में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ lecture की शुरुआत में ही screen पे मैं आपको एक figure दिखा रहा हूँ अभी आपको इस figure में thyroid gland जो है वो आपको ढूनना है ठीक है तो ढूनिया आप कहां पर है thyroid gland चलिए अगर आपने ढून लिया है तो मैं आपको दिखा देता हूँ देखे यहां पर यह जो है यहां पर देखे नाम लिखा है thyroid gland यह जो है यहां पर यह वाला thyroid gland चलिए आगे बढ़ता है यहां पर देखे यह जो फिगर है इसमें चलिए अब आपको फिर से thyroid gland जो है वो ढूनना है ठीक है इस फिगर में भी तो जो नाम है देखे यहां पर thyroid gland लिखा है यह थाइरोड gland ठीक है फिर यह जो है यह टाकिया हो गया ठीक है फिर एसो फेकस यह वाला ठीक है न तो यह क्या है नेक जो रीजन है हमारा हमारी जो गर्दा न उसका क्रॉस सेक्षन जो है वो दिखाया है तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह से वो लोकेटेड है ठीक है थाइरोड लेंड चलिए अब आगे बढ़ते हैं शुरुवात कर रहा है आज का जो लेक्चर है ठीक है तो आज का जो लेक्चर है थाइरोड लेंड के उपर इसका जो अबजेक्टिव है वो क्या है डिस्क्राइब लोकेशन हिस्टोलोजी ठीक है इतना ही है फिर यह जो है हॉर्मोन फंक्शन अब थाइरोड यह आगे वाले लेक्चर में देखेंगे ठीक है तो आज का जो लेक्चर है इसमें हम किसके बारे में बात कर रहे हैं लोकेशन हमारे सरी में थाइरोड ग्रेंड कहां पर है और उसका histology कौन से प्रकार के cell उसमें मौजूद है वो बात करेंगे ठीक है और थोड़ा सा discuss करेंगे कौन से hormone पैदा करते हैं thyroid gland अच्छा अब thyroid gland जो है इसका जो shape है इसका जो आकार है वो butterfly shape होता है butterfly का मतलब होता है पतंग यह आप बोलता ना तितली तो तितली जैसा उसका shape होता है और यह जो है thyroid gland कहां पर होती है हमारे शरीर में तो inferior to the larynx voice box larynx या तो जिसे हम voice box कहता है स्वारपेटी तो उसके नीचे यह होती है यहां पर आप देखेंगे यह जो है देखिए thyroid gland यहां पर लिखा है और यह वाली जो है यही thyroid gland है जो लेरिंग्स या तो voice box के नीचे पाई जाती है located है situated है तो यह thyroid gland कहां पर है हमारे शरीर में उसके बार में पूरा जो figure है मैं आपको दिखा देता हूं सारे जो नाम है ध्यान से देखिए आप यह main तो यह देखिए आप यह ना thyroid gland में क्या क्या है सबी के बारे में बात करते हैं अच्छा काटिलेज वगेरा भी देखिए ठीक है क्रिकोईड काटिलेज की position देखिए अब कहां पर है फिर ट्राकिया देखिए ठीक है यह जो है चलिए अब तो यह जो है यह पूरा जो thyroid gland है वो एंटेरियर व्यू में आप देख रहा है ठीक है फिर यहां पर भी आप देख सकते हैं देखिए यह है राइट लेटरल व्यू में आपको जो thyroid gland है वो आपको दिखाएगी यह दिखिए यहां पर लिखा है नाम thyroid gland right low ठीक है इस तरह से अब थाइरोड जो gland है वो किसकी बनी हुई है उसकी रचना में क्या है तो देखिए थाइरोड gland जो है वो composed of right and left lateral lobe तो यहां पर यह वाला जो है यह हो गया right lobe यह वाला जो है left lobe ठीक है one on either side of the trachea तो यह जो है यह टाकिया है trachea के दोनों बाजू में यह thyroid gland का जो lobe है वो मौजूद होता है ठीक है एक है right lobe और दूसरा है left lobe और यह right और left lobe जो है यह एक दूसरे से connect रहते हैं इसमस से ठीक है इसमस का है तो यह वाला जो पार्ट है इतना ठीक है यह है इसमस का मतलब क्या होता है नारो पैसेज अना नारो पैसेज का मतलब होता है सक्रा मार्ग ठीक है और यह इसमस जो है PROFESSOR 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 PROFESSOR। आप देख रहे हुआ है मैं जोम कर देता हूँ तो आप देखें यह जो है wydमास यह वाला जो पार्ट है यह वाली यह है ट्रैक यह के आगे की वार इसमस होता है तो यह जो है यह हमारा दूसरा पॉइंट है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं पूरा जो फिगर है मैं आपको दिखा देता हूँ कि इस तरह से देखें आप कि यह कि क्यों सबस्क्राइब करना देखें अभी कि तरहसरी कावशल के अब देखें पूरियन जो नेक है इसमें गर्दन में कहां पर उसका एकसर पॉजिशन है थाइरोड ग्लेंड का वह आप देखिए ट्रेक्या देखिए थाइरोड काटिलेज भी देख रही है चलिए अब तीसरा जो पॉइंट है इस पे आते हैं जो지는 Records में उसका बनार में तो पॉजिशन हो पर यह लोब उनमें क्या होता है एक तीसरा भी लोब होटा है जिसको क्या केते हैं और यह वर रच भी यह पहले देख लाएं कहां पर अलो सभी देखेंगे देखिए पाइरेमिडल लोब ठीक है ये बहला और क्या लिखा है ओपन एपसेंट और स्मॉल कई बार ये कई इंसानों है ये नहीं होता या तो अगर होता भी है तो बहुत ही छोटा होता है और ये पाइरेमिडल लोब जो है वो क्या एक्स्टेंड सुपीरियल ली प्राम जी इसमस तो इसमस से ये आप देख रहे हैं ये इसमस से ऊपर की हो रही है एक्स्टेंड हो रहा है ठीक है चल ये चोटा जो पॉइंट है दी नॉर्मल नॉर्मल मास अप दी थायरोड ग्लें उसका अगर वर्जन देखें तो वह होता है 30 ग्राम एक आउंस जितना ठीक है अब ये जो फिगर है इसमें भी आप देखें देखें यहां पे जो लिखा हुआ है थायरोड ग्लेंड इस हाइली वास्कूलराइज स्ट्रक्चर थायरोड ग्लेंड में क्या होती है बहुत सा आर्टरी वेंस कापिलरी इसलिए इसको वास्कूलराइज स्ट्रक्चर कहते है फिर लोकेटेड अंटिरियर टो टी टाकिया यह खहां पर पाई जाती है तो टाकिया के आगे की ओर ठीक है और इंफिरियर टू क्रिकोईड काटिलेज मैंना भी आपको बता है क्रिकोईड का पाटिलेज के नीचे की वार यह होती है थाइरोटिलेंड ठीक है यह जो लाइन है यह हमारे काम का नहीं है ठीक है चलिए तो यह जो फिगर है यह भी आप देखिए पूरा इस तरह से चलिए अब आगे यहां पर भी आप देख सकते है ठीक है इसमें भी सारे नाम जो है देखे आप यह देखे ठीक है एंटे रेव्यू ऑप थायरोटिलेंड लेफ्ट लेटर लोग राइट लेटर लोग इसमस ठीक है पर यह देखे एंटे रेव्यू में देखे आप थायरोटिलेंड देखे इसमस ठीक है राइट लेफ्ट लोग जो है वह देखे ठीक है पिर क्रिकोईड का अटिलेज जो है वह देखे लेरिंग्स का ठीक है नाम आप चलिए अब जो पांचमा जो पॉइंट है इसके उपर आते हैं यहां पर आप देख सकते हैं अब देखे इसका जब हम थायरोट जो ग्लेंड है ठीक है इसका देखे यह जो है अना थायरोट लेंड जो है आप यहां सी यह एरो जो है वह देखे तो इसका अगर पर आप देखे तो पूरी जो थायरोट लेंड जो है वह किसकी बनी हुई है यह पहले यह तो फिगर वह आप देखे तो देखे यह लिखाए यह आप फिगर में नीचे करें मायक्रोस्को पिक औरगनाइज़िशन अब धी पयरा थाइरोट लेंड इस इलूस्टरेट अबी हमको जो पयरा थायरोट जो है वो नहीं देखना आप यह जो है पैरा थायरोट यहां पर देखे जह प्यरा थायरोट इसलिए अब अभी इना कि फोकस्ट नहीं करता हैं अभी आम जो बात कर रहा है वह थायरोड के लिखा है तो यहां पर लिखा है देखे यह जो पॉइंट है यहां पर जो मैंने लिखा है कि देखे जो थाइरोड लेंड जो है इसकी जो रचना है इसमें क्या होता है microscopic spherical sack होती है जीसे यहाँ पे आप जो देख रहे है ये जो है spherical spiritual यानी गोल जो thyroid gland है उसमें क्या होते है thyroid follicle होते है और ये thyroid follicle जो है make up most of the thyroid gland पूरी जो thyroid gland जो है वो इसी प्रकार के follicle से बनी हुई होती है अजा हर एक जो follicle है हर एक follicle का जो wall है उसमें primarily of cells called follicular cell तो follicle जो है follicle के एर्द के एर्द ये वाले जो cell है ये जो आप देख रहे है ठीक है तो मैं देखा देता हूँ यहाँ पर आप देख रहे है follicle के आसपास जो cell है इन cell को क्या कहते है follicular cell कहते है ठीक है अच्छा और फिर ये जो cell है वो क्या लिखा कि भी most of which extends to the lumen, lumen यानि यह, ठीक है, cavity, polar, ठीक है, lumen, internal space of the follicle, तो जो internal space है, lumen है, उसके इर्द गेर्द, उसकी periphery पे यह follicular cell जो है, वो मौझूद है, ठीक है, अच्छा, और यह जो follicle जो है, यह follicle के अंदर, क्या बरा होता है, field with colloid, उसके अंदर colloid होता है, और यह colloid के बारे में, मैं आपको समझाओंगा, जो next जो lecture है, उसमें हम बात करेंगे, ठीक है, thyroid lane का दूसरा जो lecture लेंगे, उसमें हम यह colloid के बारे में समझेंगे, क्या है वो, तो पूरा जो figure है, मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरह सा, अब यह जो है, point, देखे, छे नमबर का point, a basement membrane surround each follicle, ठीक है, तो यहाँ पे देखे आप, यह जो है, basement membrane, हर एक जो follicle है, उसके इर्दगिर्द क्या होती है, उसके आसपास, एक basement membrane होती है, चलिए, तो 6 नमबर का point, आगे बढ़ते हैं, 7 नमर के point पे जाते हैं, अब देखे, साथ नमर का point, देखे, यहाँ पे आपको, pituitary, जो gland यहाँ पे देख सकते हैं, pituitary आपको बताई है, ठीक है, और anti-repitutary में से, देखे, यहाँ पे, thyroid stimulating hormone, अगर anti-repitutary, जो है, इसमें से thyroid stimulating hormone का जो secretion है, वो अगर कम होगा, या तो नहीं होगा, तो फिर आप देखे, तो आप, TSH अगर कम है, तो thyroid gland जो है, उसकी size देखे, first figure में यह वाली, ठीक है, और thyroid gland का जब हम cross section देखते हैं, तो उसके अंदर यह देखे, thyroid follicle के जो cell है, वो देखे आप, ठीक है, जो periphery पे जो है, ठीक है, border पे जो cell है, जो follicle है, जो cell है, वो देखे आप, तो वो cell कैसे है, flat है, ठीक है, अच्छा, फिर, यहाँ पे, अब देखिए, जो normal, जैसे कि, ज्यादा तर जो लोग है, normal है, ठीक है, तो normal जो गर्टी है, उसमें कैसा रहेगा, एकी नहीं, TSH normal है, तो, तो फिर आप देखिए, thyroid की size है, वो देखिए, thyroid gland की, और यहाँ पे द उसकी size, देखिए, thyroid follicle, और जो cell है, वो कौन से है, follicle, follicle के आसपास, जो cell है, उनका जो shape है, यहाँ, कौन से cell है, तो वो cuberdle shape है, ठीक है, और अब, अब देखिए, अगर, देखिए, क्या हुआ, जो pituitary, जो है, इसमें अगर, ट्यूमर हो गया, त्यूमर की वज़े से, क्या हो रहा है, ऐसे वेक्ती में, TSH का जो secretion है, वो जादा हो गया, तो TSH जादा है, तो उसकी वज़े से, आप देखिए, thyroid mass जो है, thyroid gland जो है, वो बड़ी हो गयी है, तो जब वो बड़ी हो जा जाती है, तो देखिए, क्या हुआ, thyroid follicle जो cell जो थे पहले cubodal थे अब वो क्या तो thyroid follicle cell columnar अब वो कैसे हो गए columnar हो गए है और जो colloid है colloid जो है वो भी काफी कम होग चुका है ठीक है तो ये जो है ये हमारा सात्मा point है ठीक है ये सात्मा point जो मैंने आपको समझाया नहीं पढ़ना है अगर ये point तो भी कुछ नहीं ये जो figure है इसी से आप पूरा जो है समझ जाओगे क्या कहना चाहरा है ठीक है तो इस तरह से फिर ये एक छोटी table है आपके समझने के लिए अगर आपको interest है तो आप थोड़ा समझ सकते हैं इसको चलिए फिर अब दीखिए जो जो follicle जो cell है वो दो हॉर्मोन का निर्मान करते हैं एक जो है उसका नाम है थाय रॉक सेन ठीक है एक हॉर्मोन उसका नाम क्या थाय रॉक सेन और उसको क्या कहते है उसका दूसरा नाम क्या है थाय रॉक सेन का टेटरा आई ओ डो थाय रो ने ठीक है यानि की T4 ठीक है क्योंकि यह जो T4 जो है उसमें क्या होता है contain four atom of iodine उसमें iodine के चार atom होते हैं ठीक है और दूसरा कौन सा है पॉलिकलर सेल जो प्रोडूस करते हैं दूसरा होर्मोन वो कौन सा है दूसरा होता है ट्राय आई ओ डो थाय रो नेन ठीक है क्या कहेंगे ट्राय आई ओ डो थाय रो नेन ठीक है तो इसमें contain थ्री एटम और पायवडिन इसमें आवडिन के तीन एटम होते हैं ठीक है तो जो टी थ्री जो है एक हुआ टी फोर और दूसरा क्या हुआ दूसरा जो है वो हुआ टी थ्री तो टी फोर टी थ्री जो है इन दोनों को एक साथ में क्या कह सकता है हम इनको इकटा हम थायरोइड हॉर्मोन के नाम से इनको जान सकता है फीगर जो है इसमें मैं आपको अभी दिखा देता हूँ आगे है देखे ये जो है ठीक है यहाँ पर लिखा है टू में टाइप ओप थायरोइड हॉर्मोन ठीक है थायरोक्सिन टी फोर एन टाय आयोडो थायरो निन टी थ्री ठीक है फिर क्या डिफर फ्रॉम इच अधर बाइडिशन ओफ वान आयोडीन एन टी फोर एक दूसरे में अंतर क्या है इनका एक आयोडीन का अंतर है टी थी फोर में ठीक है फिर ज़्यादा तर जो होता है मेजूरोटी अप सर्कुलेटिंग टी एच इस टी फोर ज़्यादा तर बलड में कौन सा होता है टी फोर ही होता है ठीक है और फिर Almost all of the circulating TH is bound to thyroxine binding protein यह जो है तो circulating TH है वो किसके साथ में जुड़ता है thyroxine binding protein के साथ में जुड़ता है इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे तो यहाँ पर जो structure है वो खाली आपको देखना है खाली आपकी जानकारी के लिए कभी T3, T4 इनका एक structure यहाँ पर आपको दिखाया है और आगे बढ़ता है नो नमबर का पॉइंट है उस पर आते है चलिए अब यह हो गया अब यह जो figure है histology का slide है ठीक है? इसमें पूरा histology का slide जो है वो पहले आप अच्छे से देखिए सारे जो नाम है वो आप देखिए जो follicle जो है ठीक है? फिर देखिए यहाँ पर लिखा है follicles बताई है और उसमें colloid भरा हुआ ठीक है? फिर capillary बताई है arterial देख सकते हैं फिर यहाँ पर आप देखिए follicular cells जो हैं वो आपको दिखा है फिर यहाँ पर भी सारे जो नाम है वो आप देख सकते हैं ठीक है? अच्छा अब thyroid brain की जो follicle है ठीक है? उनके बीच में एक दूसरे प्रकार के cell होते है तो follicle के बीच में दूसरे प्रकार के जो cell है इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है paro follicular cells ठीक है? paro follicular cell या तो c cell कहते हैं इनको ठीक है? और यह जो c cell है वो कि इसके बीच में है तो जो follicles है उनके बीच में मौजूद होते हैं और यह जो c cell जो है वो क्या करते हैं? they produce यह paro follicular cell या तो c cell जो है वो क्या करते हैं? produce hormone calcitonin ct ठीक है? calcitonin hormone जो है उसका निर्मान करते हैं calcitonin और यह calcitonin क्या करता है? which helps regulate calcium homeostasis calcium का जो homeostasis है उसका नियंतरन करने में यह मदद करता है help करता है, सहाइ करता है तो यहाँ पे पूरा जो slide है वो आप देखिए histology का सारे जो नाम है वो आप समझे थाइरोड ग्लेंड का general view आपको दिखाया है और हेमाटक्सलीन इवसिन से इसको stain किया है फिर यहाँ पे भी यह भी देखिया अब ताइरोड ग्लेंड सारे नाम जो है देखिए फॉलिकल आपको दिखाई है ना फिर फॉलिकल जो सेल है वो देखिए यहाँ पे नितर विद्र है फिर यहां पे दील के बारा फोलिकल डा सेल्स तो ए अपहर जिए धाया थाइरोड और पिर रताइरोड दोनों इन्मामले स उक्राइरोड दीने में अर्यमाल यहाँ दोनों का ऐल आए क्रोस सेक्षन है इस स्लाइड में फिर यहां पर देखे आप थाइरोड लेंड वाला पूशन कितना है फिर कनेक्टे टिश्यू आ जाती है बीच में फिर पेरा थाइरोड बताईए यहां पर भी अगर आप चाहे तो दीख सकते हैं थाइरोड पॉलिकुलर सेल और यह सारा जो है सभी जो नाम है इनका जो की है वो भी मैं आपको दीखा देता हूं ठीक है काफी डीटेल में हैं अगर आपको इंट्रेस्ट है तो पढ़ सकते हैं ठीक है इसके बारे में जानकारी अगर थोड़ा इंट्रेस्ट है तो पढ़ सकते हैं तो इसी के साथ में यह जो प्रेजंटेशन लेक्चर है ठीक है जो थाइरोड ग्लेंड का एनाटॉमी और हिस्टोलोजी के बारे में था अब यह लेक्चर यहां पर समाप्त होता है आशा करगा हूं कि यह जो प्रेजंटेशन लेक्चर है इससे आप जो है आपकी परिक्षागी तेयरी और आपका जो अभ्यास है वो अच्छे से कर पाएंगे मेरा नाम मनिस कोष्टी सर है मैं एम स्थे लेक्चर एंगे मास्थे प्रेजंटेशन एंगे ऊंगे यह जो अप्रो वेर यह लो अग्यास है प्रोड़ाएंगे यह नामस्थे